Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आज की इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं कुछ और फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसीज के बारे में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, फार्मा रिगार्डिंग जितनी भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, news update, vacancy update, video lecture, study regarding video, सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 50 फार्मासिस्ट और एक ड्रग इंस्पेक्टर की वैकेंसी आई थी। इसको लेकर दो बड़े नोटिफिकेशन आ रहे हैं कि भैया 17 फार्मासिस्ट की पोस्ट को बढ़ा दिया गया था, बढ़ा दिया गया है और साथ ही यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ड्रग इंस्पेक्टर की पोस्ट को अभी ड्रग कंट्रोल ऑफिसर यानी कि DCO पोस्ट जो है वो बना गया गया है। ठीक है जी, ये दो बड़े अपडेट आ रहे हैं और ये आज वेब वीडियो इसलिए बना रहा हूं क्योंकि हम इसलिए प्रीवियसली बात कर चुके हैं। इसकी लास्ट डेट जो है वो आपकी 30 अप्रैल यानी कि आज से दो दिन बाद है। तो ये लास्ट नोटिफिकेशन है इस वैकेंसी अपडेट का। क्या कुछ रहने वाला है ओवरऑल डिटेल में फिर से ब्रीफली बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या कुछ होने वाला है, तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। जी हाँ, ये vacancy Nagaland Public Service Commission की तरफ से है, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं नंबर सेवन पे 49 प्लस वन फार्मासिस्ट की मतलब टोटल 50 पोस्टें थी, जिसकी क्वालिफिकेशन जो है B pharm D pharm level पे थी। यहां तक हम बात कर चुके हैं। भैया यहाँ पे क्या क्वालिफिकेशन थी, डी फार्म और बी फार्म फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है। समझ में आ गई बात। इसके रिगार्डिंग क्या नोटिस है कि भैया ये जो फार्मासिस्ट की पोस्ट थी जिसमें कि 17 post of pharmacist grades and shall be added, है ना, इसको जो है 17 पोस्टों को बढ़ा दिया गया है। ठीक है भाई, ये एक अपडेट आ गई। सेकंड अपडेट क्या थी, ये जो ड्रग इंस्पेक्टर की एक ही वैकेंसी थी जिसको अभी ड्रग DCO यानी कि ड्रग कंट्रोल ऑफिसर के नाम से जाना जाएगा इस हिसाब से। और नेक्स्ट और क्या लिखा हुआ है कि फार्म डी कैंडिडेट भी यहाँ पे भी एलिजिबल है और फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए भी फार्म डी एलिजिबल है। और क्या लिखा हुआ देखिए यहाँ पे इलेक्टिव सब्जेक्ट जो है मतलब फार्मासिस्ट के लिए फार्मास्यूटिकल साइंस जो है डिप्लोमा लेवल का है और ड्रग इंस्पेक्टर के लिए DCO के लिए जो फार्मास्यूटिकल साइंस है वो आपका डिग्री लेवल का है। तो ये दो नोटिफिकेशन जो है आ गए हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एज लिमिट वगैरह सब कुछ मेंशन है। सर कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है? जी हाँ, फ्रेशर कैंडिडेट जो भी फार्मासिस्ट हैं नागालैंड फार्मेसी काउंसिलिंग से जिनका रजिस्ट्रेशन है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं क्लियरली मेंशन है, नागालैंड स्टेट फार्मेसी काउंसिलिंग से जिनका रजिस्ट्रेशन है वो सभी यहाँ पे एलिजिबल है। तो दो बड़े अपडेट के साथ इसकी लास्ट डेट 30 अप्रैल है, तो जो कोई स्टूडेंट यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई कर सकते हैं। ये लास्ट अपडेट है, तीन सौ रुपए इसकी फीस है और जी हाँ यहाँ पे नागालैंड स्टेट के ही अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट के मन में सवाल होगा सर और भी कौन सी वैकेंसी रिसेंटली आई हुई है, तो कल ही हमने बात की, देखिए एम्स पटना में 27 पोस्टें आ रखी है, जिसमें कि आपकी 27 पोस्टें फार्मासिस्ट की है और एक पोस्ट जो है आपकी ड्रग केमिस्ट की है। ठीक है जी। नेक्स्ट डीआरडीओ में Pharma Vacancy है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं राजस्थान में 2800 पोस्ट है। एम्स दिल्ली में भी अभी रिसेंटली ये सभी परमानेंट जॉब है उनके बारे में बात कर रहा हूँ, उसमें भी आ रखी है, आप सभी को चेक करें। और यहाँ पे हम बात कर चुके हैं अपकमिंग जो आपकी उड़ीसा में लगभग हजार पोस्ट आने वाली है। तो मित्रों इस बार जो है 2023 में काफी सारी फार्मासिस्ट की वैकेंसी आने वाली है। ये पटना वाला नोटिफिकेशन भी जिसमें कि ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है।
यहाँ पे भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके नोटिफिकेशन आपको मई में देखने को मिल जाएगा। तो जो कोई स्टूडेंट तैयारी कर रहा है, तैयारी लग जाए तैयारी में, क्योंकि आने वाले समय में बहुत सारी वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है, जिसमें स्टेट वाइज और all over India wise candidate भी एलिजिबल है। तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसा ही informative pharmacy update, news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.